नमस्कार दोस्तों, उमर सेयद शेक, जिसे मौत की सजा सुनाई गई थी, डैनियल पर्ल मडर केस में, आप तस्वीर में जो इनसान देख रहे हैं, ये है आपका डैनियल पर्ल, जिसको 2002 में पाकिस्तान के अंदर मार दिया जाता है, और इसी को लेकर यहाँ पर उमर सेयद कन आपर निउस देख सकते हो, युएस वांस पाकिस्तान, नॉट टू फ्री, डैनियल पर्ल किलर, उमर सेयद, तो यहाँ पर हम इसके बारे में जानेंगे, कि एक्जाक्ली ये डैनियल पर्ल मडर केस है क्या, लेकिन इसके साथ-साथ मैं आपको बता दूँ, कि इसका भारत क साथ काफी स्ट्रॉंग रिलेशन है, इन फाक्ट, 1990 में ये भारत के जेल में भी बन था, और आगे चल कर आपको याद होगा, जो 1999 में जो इंडियन एरलाइन्स को हाईजैक किया गया था, उसके बाद इसको रिलीस कर दिया जाता है, तो सब कुछ हम लिंक समझने की करेंगे, चली आगे बढ़ते हैं, मैं हूँ अंकित अगरवाल, और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम, फेस्बुक और फिट्र पर मेरे लेक्टर की हब पीडियोफ आपको फेस्बुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग् ध्यान रखेगा, ब्रिटेन में इसका जन्म हुआ था, अमेद ओमर शेयत चेक का, इसको कन्विट कर दिया गया था, अल्रेडी 2002 का जो डैनियल पर मडर केस था, मैं इसके बार में आगे आपको बताऊंगा, लेकिन थर्जडे की बात है, अभी जस्ट दो तीन दिन पहले, पाकिस्तानी कोर्ट ने यहाँ पर उसको रिलीस करने का निर्ने लिया है, और यह बेसिकली सिंध हाई कोर्ट की हम बात कर रहे हैं, आप यह देख सकते हो, पाकिस्तान का मैप है, और यह जो प्रोविंस है, यह आपका सिंध, और इसी के अंदर जैसे हमारे देश में अलग लग राजियों के हाई कोर्ट होते हैं, वैसे ही सिंध हाई कोर्ट ने यहाँ पर उसको कहा है कि तुरंत रिलीस कर देना चाहिए, और इसी को लेकर आप यहाँ पर जो स्टेट डिपार्टमेंट है यूएस का आप ये ट्वीट रेख सकते हो, यहाँ पर पाकिस्तान से बाचीत की होगी और कहा होगा कि यहाँ पर उसको रिलीस नहीं करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर डैनियल परल का जो मडर केस है, उसमें क्लियर तॉर्ट पर उनी लोगों ने यहाँ पर हत्याग की थी, तो इसके बारे में तो मैं आपको बताऊँगा डैनियल परल के बारे में, लेकिन उसके पहले भारत को लेकर कुछ इसका लिंक था, जो कि उसने कुछ किया था भारत में, उसके बारे में हम जान लेते हैं, तो ध्यान रखेगा, आज के डेट में तो करीब यह 46-47 यर्ज का उमर्द सेयद सेख है, जो कि East London में वो बड़ा हुआ था, आगे चलकर क्या होता है कि Young Age के समय, जब वो Student था, College में पढ़ाई वगरा कर रहा था, तो उस समय Bosnian War हो जाता है, 1990s की बात है, तो उस समय Bosnian War होता है, और वहाँ पर उसको ऐसा लगता है कि जो Muslims रह रहे हैं, उनके उपर प्रतारना की जाती है, तो वो क्या करता है, ड्रॉप आउट हो जाता है, College से, University से, और वो इस यहाँ पर War के अंदर Relief Effort देने के लिए जॉइन कर लेता है, फिर आगे चलकर उसके जो Relation है, और भी लोगों से जुड़ते हैं, और Finally जाकर क्या होता है, कि पाकिस्तान के अंदर जो Terror Outfits हैं, उनके साथ ये जॉइन कर जाता है, अफगानिस्तान, पाकिस्तान में इसकी ट्रेनिंग भी की जाती है, और जब इसको ट्रेनिंग मिल जाती है, आगे चलकर 1994-95 के आसपास, उसको भेजा जाता है भारत के अंदर, और भारत में यहाँ पर New Delhi में यहाँ पर उसको बोला जाता है, कि आप जाकर जो Western टूरिस्ट आते हैं भारत में, उनकी किड्नैपिंग कर लीचे, तो यहाँ पर वो किड्नैपिंग भी करता है, जिसमें एक महिला भी होती है, बेला नस, ठीक है, तो उन लोगो किड्नैपिंग कर लेता है, और इसी लेकर भारत में जो security agencies हैं, उनको 1999 में, जो Indian Airlines है, उसको hijack कर लिया जाता है IC814, और इस चक्कर में आपको याद होगा, कि हमें यहाँ पर जो तीन terrorists थे, उनको release करना पड़ गया था, एक तो काफी famous है मसूद अजर, दूसरा है आपका मुस्ताक एहमत जरगार, और जो तीसरा है आपका दोस्तों, वो यही है ओमर सेयद शेक, तो क्या होता है कि वो गिरफतार तो रहता है भारत में, लेकिन इस airlines के चक्कर में यहाँ पर उसको release करना पड़ जाता है 1st January 2000, और जब वो release होता है 2000 में, वो फिर वापस से पाकिस्तान के अंदर चला जाता है, और पाकिस्तान में जाकर वहाँ की जो security agency है जो आपके ISI हो गया, इसके अलावा जो जैशे मौमद है, सभी का यहाँ पर एक तरह से member के तोर पर काम करता है जैशे मौमद जो terrorist group है उसके साथ, और फिर फानली 2002 में वो Daniel Pearl murder case में arrest हो जाता है, इन फाक्ट ये भी बताया जाता है कि जब वो 2002 में arrest हुआ था, तो उसामा ब पुरा attack देखने को मिला था, तो उस समय यहाँ पर क्या किया, उसने एक साल के बाद, attack के एक साल के बाद, क्योंकि वो तो 2002 से पाकिस्तान के जेल में बन था, लेकिन जेल में तो क्या बन था, वहाँ पर सारी facilities उसको दी गई थी, तो वहाँ पर क्या करता है ये, call करता है, haw भारत के अंदर जो हमारे External Affairs Minister है प्रणा मुखरजी जी उस समय, उनको भी 2010 में ये call करता है, तो basically उसका call करने का मकसद ये था, कि मुंबई attack के बाद से यहाँ पर और ज्यादा tensions बढ़ाई जाये दोनों देशों के बीश में, ताकि एक तरह की जंग छिड़ सके, war छिड़ स 38 years का होता है, तो जो Daniel Pearl है, वो basically American Generalist था, और the Wall Street General के अंडर वो काम कर रहा था, जो South Asia का पूरा रीजन है, उसके अंदर ये Bureau Chief था, तो यहाँ पर वो क्या कर रहा था, कि कराची के अंदर था January 2002 में, और वहाँ पर क्या होता है, कि ये कोशिश करता है, कि जो Terror Groups है, उनके कुछ न कुछ हम एक स्टोरी बनानी की कोशिश करें, जो कि normally एक Generalist करता है, तो वहाँ से क्या होता है, कि कराची से उसको अपड़क्ट कर लिया जाता है, उसकी kidnapping कर ली जाती है, और फिर एक महने के बाद, February, March में, यहाँ पर जो कराची के अंदर US का Consulate है, वहाँ पर एक वीडियो भेजा जाता है, कि देखिए हमने इसको beheading कर दिया है, उसको मार दिया है, ऐसा वीडियो कराची के Consulate में भेजा जाता है, US का जो है आपका, इसके लावा फिर क्या होता है, कि जैसे यह वीडियो सामने आता है, पूरे विश्व भर में यहाँ पर जो है, मुसर्रफ जो है, वो प्रेसिडेंट होते हैं, उन्होंने यहाँ पर ओमर सय्यद सिख, और जो तीन मिलिटेंट थे, इन चारों को यहाँ पर फानली अरेश्ट कर लिया जाता है, और चारों लोगों को यहाँ पर एक तरह से कन्विक्ट भी हो जाते हैं, कि इन्होंने किया है सब कोज और finally death row पर बने हुए है तो 2002 से यहाँ पर उनको death row का sentence मिला हुआ है लेकिन फिर भी जो sentence है वो आपका death row देना चाहिए था वो आपका नहीं होता है अब देखें यह जितनी भी चीज़े हैं दोस्तों इसको लेकर एक movie भी बन रखी है अगर आप आप चाहो तो देख सकते हो मैंने भी देखा हुआ है ओमरता movie है यहाँ पर इसी के बारे में लगवक सब कुछ दिखाया गया है इसके अंदर आप चाहो तो देख लेना लेकिन अब क्या होता है देखें 2002 के बाद से तो यह जेल में ही बंद है और इसको death row की sentence भी मिल जाती है लेकिन यहाँ पर 2020 में एपरिल 2020 में कुछ चीजे change हो जाती है अब change क्या होता है जो सिंध हाई court है मैंने आपको बताया उन्होंने इसका जो conviction है उसको overturn कर दिया सिंध हाई court ने यह बोला कि हाँ इसके उपर charges जो है वो आपका kidnapping का लगता है मारने का नहीं लगता है हमारे पास ऐसा कोई proof नहीं है कि उसने इसका murder किया है Daniel Pearl का हम मानते हैं इस बात को kidnapping किया है लेकिन murder किया है हम शायद ऐसा नहीं मानते है तो एक तरह से उसका जो conviction है वो overturn हो जाता है और जो lesser charge है वो लगा दिया जाता है और वो लगाया जाता है kidnapping का सिर्फ इसी को नहीं बाकी भी जो 3 लोग है उनके उबर भी same ऐसा ही किया जाता है और kidnapping के लिए यहाँ पर मौत की सजा तो होगी नहीं उसके लिए उसको दी जाती है 7 years की सजात 7 साल उसको prison में रहना है लेकिन आपको क्या मने बताया 2002 से ही वो तो prison में बना हुआ है तो करीब 18 साल अलरी वो prison में रह चुका है तो एक तरह से उसने अपना जो sentence है उसको पूरा कर लिया लेकिन जैसे ही April के महने में इसी साल ये खबर आई थी तो यूएस की state department है और जो परल, Daniel Pearl की family है उन्होंने इस particular निर्ने को condemn किया और कहा कि अभी तक तो हम सबको पता था कि वही convict हुआ है लेकिन अचानक से यहाँ पर April के महने में क्या हो गया कि सिंध हाई court ने अपना जो decision है वो change कर दिया, overturn कर दिया lower court को और फिर finally यहाँ पर जो US है उनके दोरा pressure बनाये गया और जो Daniel Pearl है उसको release नहीं किया गया उसको basically जो Anti-Terrorism Act है 1997 का जी हाँ पाकिस्तान के अंदर भी ऐसा Act है ध्यान रखेगा Anti-Terrorism Act 1997 इसके तहत यहाँ पर उसको detention में डाल दिया जाता है तीन महने के लिए फिर फर्दर उसको तीन महने के लिए और detention में डाल दिया जाता है लेकिन finally अब December के महने में यहाँ पर उसका detention खतम हो गया और इसी को लेकर सिंध High Court ने यह निड़ने लिया कि और जादा detention में हम उसको नहीं डाल सकते यहाँ पर already उसने जो सजा है अपनी काट चुका है उसको तुरंद release कर देना चाहिए लेकिन हाँ यह बात भी है कि उसको no fly list के अंदर रखना चाहिए मतलब कि वो country से बाहर नहीं जा सकता है और जब भी यहाँ पर court यहाँ पर उसको बुलाईगी समन करेगी उसको court में प्रस्तूत होना पड़ेगा तो ऐसा सिंध हाई court का निड़ना है अब इसको लेकर US काफी चिंती थे कि अगर वो release हो गया तो फिर से कुछ न कुछ इस तरह की गत्विधी करने लगेगा और इसलिए यहाँ पर जो US है वो नराज है अब यह पूरा मामला हुआ है I hope कि सब कुछ आपको समझ में आ गया होगा जाने से पहले कुछ serious questions भी arise होते हैं कि क्यों नहीं यहाँ पर जो prosecutions है सही से चीजों का जो सिंध हाई court में पाकिस्तान सरकार के द्वारा प्रेजेंट करना चाहिए था कि शायद वो नहीं किया ग लिगता है कि जो पाकिस्तान की जो सरकार है जो agency है वो कही न कहीं मिली भी है इसके अंदर जिसकी वजह से उसका जो है kidnapping का ही यहाँ पर सजाद दी गई है तो I hope दोस्तों यह जो पूरा वीडियो था सब कुछ आपको इसके बारे में समझ में आ गया होगा जाने से पहले मै आपके लिए एक interesting question लाया हूँ भारत के अंदर भी आपको पता है कि कई बार कई तरह कई act बनाए गए हैं भारत के अंदर तो आपको बताना है कि यहाँ पर अभी present में कौन सा act operation में है ठीक है terrorism से related terrorism को tackle करने के लिए कौन सा act इस समय भारत में operation में है आपको यह बताना है त कोई भी course purchase करना चाते हैं study IQ आप पर जा सकते हैं यह hope कि वीडियो आपको पसंद आए होगा मिलता हूँ आप से next time till then thank you very much see you soon